हेलो बच्चों, आज हम बात set theory की जो कि कर रहे थे, उसी में आगे का एक टॉपिक है Venn Diagram और NCERT exercise 1.4 की क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देखिए Venn Diagram क्या होता है। एक मैथमेटिशियन थे आइलर। आइलर साहब ने कहा कि किसी सेट को ऐसा करते हैं, एक होता है यूनिवर्सल सेट जिसको कि हम इसमें सभी एलिमेंट होते हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा यूनिवर्सल सेट को हम एक रेक्टेंगुलर बॉक्स से रिप्रेजेंट करें और कोई सेट ए, इसके अंदर कुछ भी हो सकता है, सब सब एलिमेंट इसके अंदर भरे हुए हैं, और कोई सेट ए है मान लिया वन टू थ्री, इसको हम इसके अंदर किसी भी एक ओवल शेप में कहीं भी, भी वन टू थ्री लिख दें। ये आइलर साहब ने कहा था, इसको कहा गया। अब ये तो नहीं कहेंगे Venn Diagram है क्योंकि आइलर ने कहा था, लेकिन वेन साहब ने इसके बारे में और बहुत डिस्क्रिप्शन दिए और बहुत ज़्यादा इसको डिटेल में समझाया, इसलिए इसका नाम रखा गया Venn Diagram या वेन आइलर डायग्राम। तो मेन ये Venn Diagram से जाना गया है। तो हम बात करने जा रहे हैं Venn Diagram. वेन साहब ने कहा कि ऐसा करते हैं कि जो एक यूनिवर्सल सेट होता है, सर्वनिष्ठ, सर्वनिष्ठ समुच्चय इसको कहते हैं, मतलब उसके अंदर सभी एलिमेंट समाहित रहते हैं, उसको एक रेक्टेंगुलर बॉक्स से रिप्रेजेंट करें। यानी ये यूनिवर्सल सेट है, इसको हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, कहीं कहीं पर एस से रिप्रेजेंट करते हैं, अलग अलग है, जनरली you से रिप्रेजेंट करते हैं। यानी इसके अंदर दुनिया के सभी एलिमेंट इसके अंदर हैं। और कोई सेट ए है मान लिया जिसको कि कहेंगे वन टू थ्री, उसको इसके अंदर रिप्रेजेंट करने के लिए एक सर्कुलर, एक सर्कल बना दीजिए और इसके अंदर कहीं भी वन टू थ्री लिख दीजिए। तो इस प्रकार से किसी भी आ, सेट को आप इस डायग्राम के अंदर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसको कहा गया Venn Diagram. ठीक है, अब बहुत सारे ऑपरेशंस थे, उनको भी उन्होंने वेन साहब ने इसमें एक्सप्लेन किया। जैसे वेन साहब ने कहा कि मान लिया आपको इसके अंदर यह सेट ए था, मान लिया इसके अंदर दो सेट रिप्रेजेंट करने हैं जिसमें कि ए बी का सबसेट हो, मान लिया ए बी का सबसेट है, सबसेट को आप पढ़ चुके हैं, ए बी का सबसेट मतलब ए के सभी एलिमेंट बी के अंदर हैं। तो इन्होंने कहा ऐसा करते हैं, एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बना देते हैं और इस बॉक्स का मतलब यूनिवर्सल सेट, पहले ए बना देते हैं और इसके ऊपर बी, यानी बी के अंदर ए को बंद कर देते हैं। तो इसका मतलब बी के अंदर ए है, ये ए है और ये बी है, ए पूरा का पूरा बी के अंदर है। यानी ए के जो, अगर मैं एक एग्जाम्पल ले लूं, ए का एग्जाम्पल ले लूं वन टू थ्री, और बी का एग्जाम्पल ले लूं वन टू थ्री फोर, तो हम जो ए के अंदर लिखेंगे वो बी के अंदर भी होंगे, लेकिन जो एक्स्ट्रा एलिमेंट बी का हो यहां लिख दें, ठीक है। और अगर यूनिवर्सल सेट होता मान लिया वन टू थ्री अप टू टेन, तो वन टू थ्री फोर यहां लिखा है और फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन कहीं बाहर लिख दीजिए। तो ये Venn Diagram के हेल्प से इन्होंने समझाया था, वेन साहब, जॉन वेन साहब थे, तो उन्हीं के नाम से जाना गया Venn Diagram. अब कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं set theory के, उन्हें जरा समझ लीजिएगा, इसे समझ लीजिए, कुछ बहुत डिटेल में समझने वाला इसमें है नहीं। जितने भी ऑपरेशंस होंगे उनको हम Venn Diagram की हेल्प से बताते जाएंगे, ठीक है। <clears throat> देखिए, एक है union operations of set, operations on set. Set में एक ऑपरेशन होता है union of set, समुच्चय का संघ, union को कहा जाता है संघ, ठीक है। क्या होता है पहले समझिएगा। अगर कोई सेट ए है वन टू थ्री और कोई सेट बी है टू थ्री फोर, तो संघ का मतलब होता है ए union बी। इसको हम union पढ़ते हैं, इंग्लिश में भी union पढ़ते हैं और हिंदी में भी union ही बोलते हैं। ए संघ बी नहीं पढ़ा जाता है, पढ़ सकते, गलत नहीं है, लेकिन जनरली बोलचाल की भाषा में union बोला जाता है। तो इसमें हम क्या करते हैं, ए बी के सभी एलिमेंट लिख देते हैं, सभी एलिमेंट, केवल रिपीट एलिमेंट नहीं करेंगे, मतलब इसमें वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब जरा इसको लॉजिकली कैसे लिखा जाता है, लॉजिकल कॉन्सेप्ट समझिएगा। देखिए, अगर वन ने ए union बी को बिलोंग किया तो आप कहेंगे साहब वन ए में है बी में नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर थ्री जो है, फोर जो है ए union बी में है, तो आप कहेंगे ये एलिमेंट union में तो है लेकिन ए का वो एलिमेंट नहीं है, बी का एलिमेंट है, ठीक है। आपने कहा साहब थ्री बिलोंग करता है ए union बी, आप कहेंगे दोनों को बिलोंग करता है, यानी कि अगर कोई एलिमेंट ए union बी में है तो आप पक्की तौर से नहीं कह सकते कि वो एलिमेंट ए का है कि बी का है कि दोनों का है, ये पक्की तौर से नहीं कहा जा सकता, ठीक है। तो जब पक्की तौर से ना कहा जाए तो लॉजिकली कैसे लिखते हैं कि अगर x ए union बी को बिलोंग करता है, यानी अगर कोई एलिमेंट ए union बी को बिलोंग करता है तो आप कहेंगे कि वो ए को बिलोंग करेगा या बी को बिलोंग करेगा। अथवा होता है, और लिखते हैं। अथवा का मतलब होता है जहां पक्की बात ना हो, गड़बड़ हो। हमने कहा आप आ जाओ अथवा आप आ जाओ, कोई एक आ जाओ, ठीक है। तो यानी कि पक्का नहीं किसको हम बुला रहे, कोई भी आ सकता है, ठीक है, दोनों में कोई भी आ सकता है। तो जहां पर union की बात होती है वहां पर और लिखा जाता है, यह लॉजिकल लिखने का तरीका होता है। तो ये तो हो गया union कैसे निकाला जाता है, ठीक है। अब union की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, प्रॉपर्टीज वेरीफाई करने के लिए आ, आ सकती हैं। देखिए प्रॉपर्टीज ऑफ union क्या होता है, properties of union of sets. देखिए पहली बात, अगर आप ए union बी निकालें और हम बी union ए निकालें तो ये वैल्यू सेम आएगी, आएगी, चाहे ए union बी लिखो चाहे बी union ए लिखो, अल्टीमेटली ए और बी के सभी एलिमेंट लिखने हैं, ए के भी सभी बी के भी सभी, रिपीट नहीं करना है। इसको कहा जाता है कॉम्यूटेटिव लॉ, कॉम्यूटेटिव लॉ, क्रम विनिमय नियम, हिंदी में कहते हैं क्रम विनिमय, मतलब क्रम बदलने से वैल्यू नहीं बदलती। दूसरा नियम, हम ए union बी निकालें, निकाल लिया, दो तीन सेट दिए हैं, और इसके बाद ए union बी निकालने के बाद जो रिजल्ट आया उसका union सी निकालें या A union B union C निकालें। मतलब देखिए हम ब्रैकेट पहले सॉल्व करेंगे ना, पहले बी union सी निकालेंगे, जो रिजल्ट आएगा उसका ए के साथ union निकालेंगे। यहां पर क्या करेंगे, पहले ए union बी निकालेंगे, जो रिजल्ट आएगा उसके साथ union सी निकालेंगे, वैल्यू सेम आएगी। इसको कहा जाता है एसोसिएटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ या एसोसिएटिविटी, इसको कहते हैं सहचर्य नियम। ये बचपन से ही बहुत सारे मैथमेटिकल ऑपरेशन में आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। तीसरा ये कहा गया कि अगर हम फाई के साथ यानी नल सेट के साथ निकालते हैं तो ए आता है, और चौथी बात, अगर हम ए का union यूनिवर्सल सेट के साथ निकालते हैं तो यू आता है। ये कैसे आता है, ये फाई की प्रॉपर्टी होती है। तो आप लिखेंगे by law of phi, phi का नियम होता है उसमें कोई एलिमेंट नहीं होता है, और ये by law of U, U का नियम होता है, यूनिवर्सल सेट का नियम होता है कि इसके अंदर सभी एलिमेंट होते हैं, तो ए के एलिमेंट इसके अंदर है, तो ए के भी एलिमेंट लिखने हैं और यू के भी एलिमेंट लिखने हैं, तो अल्टीमेटली you के एलिमेंट ही आएंगे। पांचवी प्रॉपर्टी होती है कि अगर ए union ए निकालते हैं तो, तो ए ही आएगा। इसको इंग्लिश में बड़ी भयंकर नाम है आइडेम्पोटेंट लॉ, आइडेम्पोटेंट लॉ इसको कहा जाता है वर्ग सम नियम, हिंदी में कहते हैं वर्ग सम नियम। तो ये आपका union की कुछ प्रॉपर्टीज होती है, ठीक है। A union B, B union A equal होता है। ए union बी इस ब्रैकेट को सॉल्व करने के बाद सी के साथ union निकालो, या इस ब्रैकेट को सॉल्व करने के साथ ए के साथ union निकालो, वैल्यू सेम होगी। फाई के साथ निकालते हो तो ए आएगा, यू के साथ यू ही आएगा, और ए union ए, ए होता है। ये आइडेम्पोटेंट लॉ होता है, ये नाम अक्सर लोग भूल जाते हैं, ठीक है। आइडेम्पोटेंट बड़े क्लास में नीलेपो, नीलो, नीलोपोटेंट, बहुत सारे टेंट आएंगे तो तब देखी जाएगी। तो ये union of set हो गया जाकर के, ठीक है। इसके बाद आता है intersection of set, यानी ये तो हो गया सेट का संघ, मतलब एक पार्टी बना दी जिसमें ए के भी लोग हैं, बी के भी लोग हैं, सब मिला करके एक बना दी, जिसको कि कहेंगे देशभक्त पार्टी। हमारी पार्टी में आ जाओ तो आप देशभक्त, दूसरे की पार्टी में आप देशद्रोही। इसके बाद आता है intersection of sets, दूसरा है, अगला है intersection of sets. देखिए इंटरसेक्शन में क्या करते हैं कि अगर हम ए कोई सेट ले लेते, ले लें वन टू थ्री और कोई बी सेट ले लें थ्री फोर फाइव, तो इंटरसेक्शन का मतलब होता है कि ए और बी के सभी कॉमन एलिमेंट लिखने हैं। मतलब थ्री है तो यहां ऐसे लिखा जाएगा, जरा समझिएगा लॉजिकली इसको कैसे लिखा जाएगा, ये तो आपको याद करना पड़ेगा। कॉमन एलिमेंट को ए इंटरसेक्शन बी पढ़ते भी हैं और ये लिखते भी हैं। देखिए अगर कोई एलिमेंट ए इंटरसेक्शन बी में है तो पक्की तौर से आप कह सकते हैं दोनों में होगा, होगा ही होगा ही, कहीं पर भी यहां पर संदेह नहीं है। यानी अगर मैं कहूं कि let x belongs to A intersection B implies x belongs to A, यहां एंड लिखा जाएगा, इसको एंड का साइन कह सकते हैं और चाहे एंड लिख भी दें आप। तो एंड का मतलब पक्की तौर से दोनों को बिलोंग करेगा, और और का मतलब कुछ कच्चा है, हो भी सकता है और नहीं हो सकता है। जो पक्का हो पक्की तौर से वो एंड, जो कच्चा हो कुछ गड़बड़ है वो और, ठीक है। अच्छा, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। तो ये हो गया आपका इंटरसेक्शन क्या होता है। अब जरा इसकी प्रॉपर्टीज देखिए, properties of intersection of sets.
पहली बात देखो, अगर हम ए बी का इंटरसेक्शन निकालें या बी का ए से इंटरसेक्शन निकालें, अल्टीमेटली आएगा तो कॉमन एलिमेंट, नाम वही होगा कम्यूटेटिव लॉ जो पहले में था। दूसरी बात, ए का इंटरसेक्शन बी से निकालें, जो रिजल्ट आए उसका सी से निकालें, या A intersection B intersection C, इसका मतलब पहले ब्रैकेट सॉल्व करना है तो दोनों वैल्यू सेम होगी, एसोसिएटिव लॉ। तीसरी बात, ए का फाई के साथ इंटरसेक्शन निकालें तो भाई कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं होगा, फाई आएगा। अगला, ए का यूनियन यू के साथ निकाले तो ए ही आएगा, क्योंकि कॉमन एलिमेंट लिखना है तो ए के ही एलिमेंट आएंगे, यू में तो ज़्यादा एलिमेंट है, तो ये फाई की प्रॉपर्टी, ये ए की प्रॉपर्टी। अगला, अगर ए का इंटरसेक्शन ए से निकालें तो ए ही आएगा, इसको कहते हैं आइडेम्पोटेंट लॉ, नाम वही है आपके। यहां पर एक नाम बदल जाता है, बढ़ जाता है, इसको कहेंगे A intersection B union C अगर है और ब्रैकेट खोलोगे तो ए इंटरसेक्शन बी अलग हो जाएगा, यूनियन ए इंटरसेक्शन सी होगा। इसको कहा जाता है वितरण का नियम, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, इसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, वितरण का नियम कहा जाता है। और ये बहुत नया नाम नहीं है। देखिए, यूनियन का मतलब प्लस होता है, इसका मतलब इनटू होता है। अगर two into three plus four हो और ब्रैकेट खोलना हो तो two into three plus two into four हमने पढ़ा है, तो वही नियम है, यहाँ पर इंटरसेक्शन में है। तो ये आपका इंटरसेक्शन क्या होता है, उसकी कौन-कौन सी प्रॉपर्टी है, ये प्रूफ करने के लिए लॉजिकली भी आती है, ठीक है, चूंकि आपके NCERT में लॉजिकली अब नहीं दिया गया है, आर डी शर्मा में दिया गया है, वो आर डी शर्मा जब बताई जाएगी तो उसमें एक्सप्लेन किया जाएगा, इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद एक और है difference of set. अभी मैं बताऊंगा कि Venn Diagram में इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। देखिए, difference of sets, सेटों का अंतर, डिफरेंस जानते हैं अंतर होता है। अगर कोई सेट ए है वन टू थ्री, अब आप कहेंगे वही एग्जाम्पल लेते हो का रटा हुआ है का, एक सस्ता मतलब एग्जाम्पल लेते हैं, और एक सेट बी है थ्री फोर फाइव, और आपको ए माइनस बी निकालना है, तो इसका मतलब ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, ए का वन है जो बी में नहीं है, ए का टू है जो बी में नहीं है, ए का थ्री है जो बी में है, तो वो एलिमेंट लिखेंगे जो ए में हो लेकिन बी में ना हो। अगर बी माइनस ए लिखें तो बी के वो एलिमेंट जो ए में ना हो, तो ये आपका ए माइनस बी है। अगर इसको लॉजिकली हम लिखना चाहें तो देखिए, जो एलिमेंट ए माइनस बी को बिलोंग करेगा वो ए के पास तो है लेकिन बी के पास नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, पक्का है, पक्का में एंड होता है। तो आप कहेंगे कि if x belongs to A minus B implies x A को तो बिलोंग करता है एंड एक्स बी को बिलोंग नहीं करेगा। ऐसा यहां उल्टा हो जाएगा, बी को करेगा और ए को नहीं करेगा, ठीक है। और एक है लास्ट में disjoint set. Disjoint set विसंगीत समुच्चय। विसंगीत समुच्चय नाम से लग रहा है कि जिसमें कोई ज्वाइंट ना हो, जिसमें कोई कॉमन ना हो। अगर दो सेट में कोई चीज कॉमन नहीं है, जैसे मान लिया एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एक सेट ए लिया वन टू थ्री और एक सेट बी लिया फोर फाइव सिक्स, तो आप इसका इंटरसेक्शन निकालिए, इसके इंटरसेक्शन में कोई चीज कॉमन नहीं होगी, फाइव आएगा, ये दोनों disjoint set कहलाएंगे, ठीक है। तो ये जनरल कॉन्सेप्ट है set theory का, जिसमें कि ये सब प्रॉपर्टीज हैं। अब इसको Venn Diagram में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उसे समझिएगा। इन सभी को Venn Diagram में लिखने का तरीका क्या है, देखो ध्यान से। देखिए, हमने एक एग्जाम्पल लिया, पहला एग्जाम्पल लिया A is equal to one two three और B is equal to three four five। आप कहेंगे बार बार वही एग्जाम्पल ले, ले रहे हो, सस्ता वाला एग्जाम्पल, चीप। देखिए, ये हमने एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाया, हमने कहा इस बॉक्स के अंदर सब कुछ है, यूनिवर्सल सेट है, ठीक है, इसके अंदर सब कुछ भरा है, सब नेचुरल नंबर है, हाथी घोड़ा पाल की, जय कन्हैया लाल की, सब इसके अंदर है, जो भी आपको चाहिए इसके अंदर से निकाल लीजिए। उसमें से ए और बी आपको ड्रॉ करना है, तो ए और बी पूरे पूरे कॉमन नहीं है, तो ए और बी का कुछ पार्ट कॉमन है, कुछ पार्ट कॉमन है, ए और बी का कुछ पार्ट कॉमन है, ठीक है। कॉमन पार्ट क्या है, थ्री, तो ये तो थ्री हो गया, तो ये इंटरसेक्शन होता है, ठीक है। तो जो ये पार्ट होता है, ये जो कॉमन है, इसको कहेंगे हम ए इंटरसेक्शन बी। अच्छा, अगर मैं ए माइनस बी निकालूं तो ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, वन टू, तो ये वन टू यहां कहीं आएंगे। अगर मैं बी माइनस ए निकालूं, बी के वो एलिमेंट जो ए में ना हो, तो आप कहेंगे फोर फाइव, तो फोर फाइव यहां कहीं आएंगे।
तो यानी कि ये वाला जो पार्ट है, इतना पार्ट, ये आपका ए माइनस बी बताएगा, इधर का पार्ट बी माइनस ए बताएगा, और ये सब मिला दीजिए सब कुछ तो ए यूनियन बी बताएगा। तो इस प्रकार से हम Venn Diagram में यूनियन इंटरसेक्शन शो कर सकते हैं। अब आप कहेंगे ठीक है साहब, अगर दोनों disjoint set होंगे तो अगर disjoint set होंगे तो रेक्टेंगुलर बॉक्स के अंदर जो डब्बे बनेंगे वो अलग-अलग बनेंगे, ए अलग होगा बी अलग होगा, कहीं भी बना दीजिए, कोई भी पार्ट उसका ओवरलैप नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये कंसेप्ट है यूनियन इंटरसेक्शन कैसे होता है और कैसे उसको Venn Diagram में रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। जी डायरेक्ट 1.4 एक्सरसाइज, पहला क्वेश्चन देखिए, कहते हैं find the union of the following sets. देखिए पहला पार्ट इसका है, दो सेट्स हैं, x is equal to 135 और y is equal to one, one two three, और कहते हैं इसका यूनियन निकालो। देखो अगर मुझे यूनियन निकालना होगा तो यूनियन का कंसेप्ट क्या बताया गया कि यूनियन का मतलब होता है एक्स वाई के सभी एलिमेंट लिख दीजिए, यानी कि 1 2 3 5। अब आप कहेंगे 1 3 5 कॉमा 2 लिख दे, कोई फर्क नहीं पड़ता, आर्डर चेंज कर सकते हैं। और इसी क्वेश्चन को दोबारा फिफ्थ क्वेश्चन में पूछा गया है जिसमें इंटरसेक्शन निकालना है, तो यहीं पर इंटरसेक्शन भी निकालते जाओ। एक्स इंटरसेक्शन वाई में क्या होता है, जो दोनों में कॉमन हो, 1 और 3 कॉमन है दोनों में, तो 1 कॉमा 3 इसका इंटरसेक्शन होगा। ये क्वेश्चन नंबर 1 भी है और क्वेश्चन नंबर 5 भी है। उन्होंने कहा सेम क्वेश्चन में आपको इंटरसेक्शन निकालना है, ठीक है, तो देख लीजिएगा उसमें। सेकेंड पार्ट इसका क्या कह रहा है, सेकेंड पार्ट कह रहा है कि A is equal to A E I U I O U, इस फैमिली को आप जानते होंगे, और B is equal to A B C. अब अगर हम कहें ए यूनियन बी निकालो, तो ए यूनियन बी क्या होता है, ए और बी के सभी एलिमेंट सब लिखने हैं पूरे, ए के पूरे बी के पूरे, रिपीट ना करना। तो A B C E I O U, order आप जो चाहें लिखें। और अगर दोनों का इंटरसेक्शन निकालना हो जो कि फिफ्थ क्वेश्चन में है, तो वो ए दिख रहा है आपको जो कॉमन हो दोनों में। तो इस प्रकार से ये सेकेंड पार्ट है, ठीक है। आगे देखिए थर्ड पार्ट, इसके पहले वीडियो में यूनियन इंटरसेक्शन पूरा कंसेप्ट बताया गया है, उसको एक बार देख लीजिएगा तो समझ में ज़्यादा आएगा। देखिए थर्ड पार्ट कह रहा है कि x such that x is a natural number and multiple of Third part, A is equal to x such that x is a natural number and x is multiple of 3, multiple of 3, multiple of 3 का मतलब होता है 3 का पहाड़ा, आई पहाड़ा, पहाड़ा मतलब टेबल, टेबल मतलब पहाड़ा, हिंदी में पहाड़ा, अंग्रेजी में टेबल, कुर्सी मेज वाली नहीं, टेबल। इसका मतलब क्या लिखा है, तीन इक्कम तीन दूनी छः, तीन तिरका नौ, तीन चौक बारह, टिंग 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 टिंग, बहुत सारे एलिमेंट होंगे। दूसरा सेट बी है, बी कह रहा है x is a natural number, x such that x एक प्राकृतिक संख्या है and x is multiple of 6, x is multiple of 6 यानी 6 का पहाड़ा, छः कम छः, छः दून बारह, छः चौक अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस, टिक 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 टिक। अब कह रहा है कि union निकालो, ए union बी, सब लिख दो, 3 का पहाड़ा, 6 का पहाड़ा, सब लिख दो, 3 6 9 12 18, ये सब लिख दो पूरे, ठीक है। और अगर इंटरसेक्शन निकालेंगे तो क्या आएगा, देखो जो 3 का मल्टीपल होगा वो जो 3 के पहाड़े में आएगा वो जरूरी नहीं है 6 के पहाड़े में आ जाए, क्योंकि 3 कम 3 आया, यहाँ नहीं आया, 3 दूनी 6 आया, ये 6 यहाँ आया, लेकिन जो 6 की टेबल में आएगा वो 3 में भी आएगा और 2 में भी आएगा, तो आप 6 का लिख दो केवल, 6 12 18, इस प्रकार से ये फिफ्थ क्वेश्चन हो रहा है, फर्स्ट एंड फिफ्थ दोनों। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ पार्ट इसका देखिए, ये नोट कर लिया होगा। फोर्थ पार्ट कह रहा है A is equal to x such that x belongs to natural number and x is greater than 1 and less than 6, less or equal to 6। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि एक तो नहीं लेना है, एक से लेकर के 6 के बीच के नेचुरल नंबर, इसमें 1 को नहीं लेना है, 6 को लेना है। तो आपको लिख रहा है 2 3 2 3 4 5 6, ये लिख, लिख लिया। एक सेट बी है कि x such that x belongs to natural number and x is greater than 6 and less or equal to 10, मतलब 6 से 10 तक नंबर, लेकिन 6 नहीं लेना है, 10 लेना है। इसका मतलब ये हुआ 7 8 9 10। अब अगर union निकालना है आपको तो सब हो जाएंगे 2 3 4 5 6 7 8 9 10, आई ठीक है। और अगर इंटरसेक्शन निकालना है तो भैया कोई चीज कॉमन नहीं है तो 5 हो जाएगा, ठीक है।
फिफ्थ पार्ट क्या कह रहा है, ये फिफ्थ क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ए दिया है वन टू थ्री और बी दिया है फाइव, कुछ हो नहीं। और अगर आपसे कहा है ए union कुछ हो नहीं, तो यानी ए आएगा केवल, केवल ए आएगा वन टू थ्री। और अगर कहा जाए दोनों का इंटरसेक्शन निकालो तो कुछ हो नहीं आएगा, यानी फाइव आएगा। ठीक है, ये फिफ्थ क्वेश्चन है। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, नोट कर लिया इसको, नोट ही कर लिया होगा। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि भैया एक सेट ए दिया है ए बी और एक सेट बी दिया है ए बी सी। तो पहले कह रहा है कि इज ए सबसेट बी, क्या ए बी का सबसेट है? यस। क्यों? अरे है भाई, आंसर में लिखा हुआ है, <laughs> ऐसा नहीं है। ए के सभी एलिमेंट बी में है तो ए बी का सबसेट हो गया। ठीक है, फिर कह रहा है कि is what is A union B, A union B क्या निकलेगा? वैसे तो ए बी सी निकलेगा, लेकिन आप डायरेक्ट लिख सकते हैं ये बी के इक्वल निकलेगा, क्योंकि बी बड़ा है तो कॉमन जब लिखोगे सभी एलिमेंट तो बी के एलिमेंट सभी आएंगे। ठीक है, इसके बाद थर्ड क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन यही है कि अगर ए बी का सबसेट है तो ए union बी क्या होगा? ए बी का सबसेट है तो ए union बी किसके इक्वल होगा? बी के इक्वल होगा, अगर मान लिया एलिमेंट ना दिए हो तो। तो थर्ड तो सेम क्वेश्चन है, उन्होंने कहा if A subset B in what is A union B, आप कहेंगे ए union बी बी के इक्वल होगा। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन देखिए, बहुत बड़ा सा क्वेश्चन है। ठीक है, कुछ पार्ट हम बताएंगे, कुछ पार्ट आप लगाएंगे। ए दिया है वन टू थ्री फोर, बी दिया है थ्री फोर फाइव सिक्स, सी दिया है फाइव सिक्स सेवन एट, क्या कॉमन रिदम चल रहा है, और डी दिया है सेवन एट नाइन टेन, नाइन बाद में कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आपसे कह रहा है कि ए union बी निकालो, ए union सी निकालो, बी union सी निकालो, बी union डी निकालो। निकाल लेंगे, क्या दिक्कत है। ए union बी क्या होगा? ए और बी के सभी एलिमेंट, कॉमन एलिमेंट को एक बार लिखेंगे तो one two three four five six. A union C निकालेंगे, ए और सी के सभी एलिमेंट, ठीक है, ये सब निकल आएंगे।
फिर आपसे फिफ्थ पार्ट में कह रहा है, फिफ्थ पार्ट जो इसका है वो कह रहा है कि भैया ए union बी निकाला, फिर union सी निकालो, ब्रैकेट नहीं लगाए। देखो ब्रैकेट नहीं लगाए तो कोई दो को पहले आपको करना पड़ेगा। ए union बी निकाला आपने, क्या निकला ये, इसका सी के साथ union निकालो तो क्या आएगा 1 2 3 4 5 6 7 8, या यूँ की है ए बी सी के सभी एलिमेंट लिख देने हैं आपको। अगर ब्रैकेट नहीं लगा है तो आपके साथ ब्रैकेट तो लगा नहीं, तो हम तो पहले निकालेंगे बी union सी, आपकी जो मर्जी कर लो। A union B union C का मतलब ए बी सी के सभी एलिमेंट लिखने हैं सबको, एक एक बार रिपीट नहीं करेंगे। हम तो रिपीट करेंगे तो करो रिपीट, कोई दिक्कत नहीं। हम तो ऑर्डर चेंज करके लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ऑर्डर भी चेंज कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन हम बता चुके हैं कि पहले क्वेश्चन जो आपने लगाया था उसके सभी इंटरसेक्शन निकालने हैं, ठीक है। जरा सिक्स क्वेश्चन और पार्ट कर लीजिएगा। अब आप कहेंगे ना समझ में आया तो आंसर से नोट कर लीजिएगा। अच्छा ये कौन सी बात हुई आकर के, अरे आ जाएगा। जहां पर तीन का union है मतलब तीनों के एलिमेंट मिला के लिख देने हैं, ब्रैकेट लगा हो चाहे ना लगा हो, क्योंकि आपको एसोसिएटिव लॉ डिराइव नहीं करना, वेरीफाई नहीं करना है कि किसको ब्रैकेट में लिखे, आपकी मर्जी, जो चाहे वो करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि भैया बहुत सारे सेट दिए हैं, एक सेट ए दिया है 3 5 7 9 11, एक सेट बी दिया है 7 9 11 13, एक सेट सी दिया है 11 13 15, अरे वाह, एक सेट डी दिया है 15 17, मतलब रिदम तो है लेकिन, और फाइंड करना है, बहुत सारी चीज़ें फाइंड करनी है इन्होंने। अरे दादा इन्होंने पूरा बिस्तरा गोल कर दिया इसका। First part, second part, third part, fourth part, fifth part, six part, seventh part, eighth part, ninth part, tenth part. पहले कह रहे हैं आप ए इंटरसेक्शन बी निकालो, निकालो क्या होता है, ए और बी में जो कॉमन हो, क्या कॉमन है, सेवन नाइन इलेवन हो गया, सेवन नाइन इलेवन। फिर आपसे कह रहे हैं कि बी इंटरसेक्शन सी निकालो, निकाल लोगे। बी और सी में जो कॉमन हो क्या है, इलेवन थर्टीन, इलेवन थर्टीन। फिर कह रहे हैं कि A intersect C intersection D निकालो, सी इंटरसेक्शन डी निकालो, क्या होगा, सी और डी में जो कॉमन हो फिफ्टीन। फिर फोर्थ पार्ट में कह रहे हैं बी इंटरसेक्शन डी निकालो, बी और डी में जो कॉमन है यहां से कुछ नहीं है तो फाइव हो जाएगा। फिर आपसे कह रहे हैं कि पता नहीं क्या कह रहे हैं, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड में हो गया डी, अच्छा फोर्थ पार्ट ये फिफ्थ पार्ट है, और फोर्थ पार्ट कह रहे हैं कि आप ए इंटरसेक्शन सी निकालो। तो ए सी में क्या कॉमन है, ए और सी में क्या कॉमन है, 11, तो 11 हो जाएगा, निकालोगे सभी 11 हो जाएगा। फिर फिफ्थ पार्ट में कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, फिफ्थ तो कह चुके हैं ना, सिक्स में कह रहे हैं, यहाँ फिफ्थ नहीं कह रहे, सिक्स में कह रहे हैं कि A intersection B union C निकालो। अब देखो थोड़ा दिमाग लगाओ, ए लिख दो पहले, ए क्या है 3 5 7 9 11, intersection B union C लिख दो, ये 7 9 11 13 15, और फिर दोनों का इंटरसेक्शन निकाल लो तो क्या आएगा, 7 9 11 आएगा, ठीक है। इसका और पार्ट कर लोगे, ठीक है। जहां ब्रैकेट लिखा हो, जैसे मान लिया इसका टेंथ पार्ट हम बताते हैं, टेंथ पार्ट, टेंथ पार्ट कह रहा है कि A union D intersection B union C, तो चाहे तो अलग-अलग निकाल लो, ठीक है, या यही रख दो। बी ए union डी का मतलब क्या होता है, ए और डी के सभी एलिमेंट, ए और डी के सभी एलिमेंट कौन से हैं, 3 5 7 9 11 15 17। फिर इंटरसेक्शन बी union सी के एलिमेंट क्या होंगे, बी और सी के सभी एलिमेंट 7 9 11 13 15, और दोनों का इंटरसेक्शन तो 7 9 11 15 आएगा, 7 9 11 15, 13 तो आएगा नहीं, तेरह है, तेरह आ रहा नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसके और पार्ट आप कर सकते हैं। This is question number 6, ठीक है। अब 7 देखिए क्या है, सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बार अपने आप लगाने की कोशिश करिए, वीडियो को रोक लीजिए, बोले काहे को रोक ले भाई, अपने आप काहे लगाएँ, हैं? जब कोई चीज़ सॉल्व होती है तो दिमाग वहाँ जाता है, नेट खर्च कर रहे हैं, ये डेटा खर्च कर रहे हैं, दिमाग खर्च कर रहे हैं, काहे को अपने आप लगाएँ। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि अगर ए बहुत सारे सेट दिए हुए हैं, A is equal to X such that X belongs to natural number. अब थोड़ा सा दिमाग लगा के देखेंगे तो इसका मतलब मैं बात कर रहा हूँ 1 2 3 4 टिक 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 टिक, बहुत सारे टिक टिक, इनफाइनाइट तक जाएगा। बी कह रहा है कि x such that x is an even natural number, even natural number मतलब सम संख्याएं, तो ये आपकी कौन सी हो जाएंगी, 2 4 6 8, ये सम होता है। फिर सी कह रहा है कि x such that x is an odd natural number, x such that x is an odd natural number यही लिखा हुआ है, इसका मतलब विषम संख्याएं हो गई, क्या होगा 1 3 5 7 टिक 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 टिक, बहुत सारे टिक टिक। और डी कह रहा है कि प्राइम नंबर, x such that x is a prime number. अभाज्य संख्याएं आप जानते हैं जो अपने आप से करती हैं या एक से करती हैं, अलग अलग, एक नहीं, अलग अलग दो संख्याओं से करती हैं, एक अपने आप से एक वन से। तो ये दो हो गया, दो के बाद तीन हो गया, चार पाँच हो गया, छः के बाद सात हो गया, आठ नौ हो गया, नौ नहीं हो गया भाई, नौ तो तीन से भी करता है, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, बहुत सारी संख्याएं और आएंगी। ये दिया है। अब आपसे कह रहा है कि बहुत सारी चीजें निकालो। अब कह रहा है कि ए इंटरसेक्शन बी निकालो पहले पार्ट में, सेकेंड पार्ट में कह रहा है कि ए इंटरसेक्शन सी निकालो, थर्ड पार्ट में कह रहा है कि ए इंटरसेक्शन डी निकालो, ए का सबके साथ निकालो इंटरसेक्शन। फिर फोर्थ पार्ट में कह रहा है कि भैया बी इंटरसेक्शन सी निकालो, फिर बी इंटरसेक्शन डी निकालो, फिर सी इंटरसेक्शन डी निकालो, ऐसा कुछ बोल रहा है। ये कौन सा पार्ट हुआ? फिफ्थ पार्ट और सिक्स पार्ट। देख लीजिए ए इंटरसेक्शन बी में कॉमन क्या होगा, ये वाले होंगे दो चार छः, तो ये दो चार छः हो जाएंगे, इवन नंबर आ जाएंगे, नहीं आ जाएंगे। अगर ए इंटरसेक्शन सी होगा तो ए में तो सब है वन टू थ्री फोर, केवल ऑड लेना पड़ेगा, तो वन थ्री फाइव हो जाएगा। बहुत ज़्यादा मैं आपसे मुखातिब नहीं हो रहा हूँ क्योंकि आपको मालूम है सब बहुत छोटी छोटी बातें हैं। बोले अच्छा बड़े आए छोटी छोटी बातें, बड़ी बातें भी हैं, बड़ी भी बातें भी हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं है। फिर ए इंटरसेक्शन डी कह रहा है, ए इंटरसेक्शन डी में क्या होगा भाई, ये तो ए तो बहुत बड़ी नंबर है, तो यही नंबर आ जाएगा, यही कॉमन क्या आएगा, दो तीन पाँच ग्यारह सात, ऐसे सब एलिमेंट होंगे। बी इंटरसेक्शन सी, इसमें कुछ कॉमन है ही नहीं, तो ये फाइव हो जाएगा। बी इंटरसेक्शन डी, इसमें देखिए दो चीजें हैं, बी इंटरसेक्शन डी में केवल टू ऐसा है जो इवन भी है और प्राइम भी है, तो केवल दो होगा और कुछ नहीं होगा। और सी इंटरसेक्शन डी, सी और डी में ये सब आएंगे थ्री फाइव सेवन, नहीं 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 ये नहीं आएंगे, ये वाले आ जाएंगे थ्री फाइव सेवन एलेवन, क्योंकि देखिए ऑड नंबर पे तो नाइन भी होगा ना, तो इसमें दो को छोड़ के सभी ऑड होंगे, दो को छोड़ के सब एलिमेंट आएंगे। तो ये आपका सेवेंथ क्वेश्चन है। अब देखिए एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, समझ में आ रहा होगा, बहुत टेक्निकल चीज़ें नहीं है इसलिए ज़्यादा हम उसमें दिमाग नहीं लगा रहे हैं। टेक्निकल चीज़ें आपको आर डी शर्मा में मिलेंगी बहुत डिटेल में, उसे पढ़ना पड़ेगा ही। अगर आपको डिटेल में जाना है और कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करनी है तो उसको तो पढ़ना ही पड़ेगा आपको। बेसिक लेकिन यहाँ पर बहुत अच्छा क्लियर किया गया है। एट्थ में दो सेट हैं और आपसे कह रहे हैं कि भैया इसमें disjoint set होगा, कौन कौन सा ये बताओ। तो देख लीजिए क्या है, पहले तो लिख लेते हैं एट्थ क्वेश्चन, डिसजॉइंट है कि नहीं, मतलब disjoint check, check disjoint और नॉट, चेक आई ये तो स्पेलिंग गलत है, सी के डिसजॉइंट आर नॉट, विसंगीत समुच्चय, विसंगीत बोले तो जिसमें कोई चीज कॉमन ना हो, यानी कि अगर मैं दोनों का इंटरसेक्शन निकालूं तो फाइव आना चाहिए। देखिए हाँ, पहला पार्ट देखिए क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि वन टू थ्री फोर इसका नाम दे दो ए और दूसरे सेट का नाम दे दो B, x such that x is a natural number and x is greater or equal to 4 less or equal to 6। तो ये एक नंबर क्या आएंगे, 4 5 6। अब बताइए अगर मैं ए बी का कॉमन एलिमेंट निकालूं तो भैया 4 निकलेगा, यानी ये 5 के इक्वल तो नहीं आया, तो ये disjoint set नहीं होगा। डिसजॉइंट के लिए जरूरी क्या है कि वो कोई चीज कॉमन नहीं आनी चाहिए, जबकि आ रही कॉमन, ठीक है, विसंगीत कहते हैं इसको। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, देखो केवल नहीं है नहीं कह रहे, नहीं है, डिसजॉइंट नहीं है, क्यों नहीं है और नहीं है आंसर में नहीं दिया है, ऐसा नहीं होता है भाई, आपको चेक करना पड़ेगा क्यों नहीं है। अच्छा दूसरा क्या कह रहा है कि एक सेट ए नाम दे दो, फिर ए ई आई ओ यू, ये ग्रुप मालूम है आपको क्या है, बार बार आता है, और बी है आपका सी डी ई एफ। अब बताओ साफ साफ दिख रहा है, मैं इंटरसेक्शन बी निकालता हूं तो यहां पर ई खास बैठा हुआ है जो फाइव के इक्वल नहीं बता रहा है, तो ये भी दोनों डिसजॉइंट नहीं है। अच्छा थर्ड पार्ट क्या कह रहा है, थर्ड पार्ट सेट ए कह रहा है कि x such that x is an even natural number, even, even integer, natural number नहीं इंटीजर, यानी कि जो 2 से कट जाए, इंटीजर की बात कर रहे हैं, वो माइनस दो, माइनस चार, माइनस छः भी हो सकता है, ठीक है। और बी कह रहे हैं कि x such that x is an odd integer, जो 2 से ना कटे। अब सिंपल सी बात है, जो 2 से कटेंगे वो अलग नंबर होंगे, जो 2 से नहीं कटेंगे वो अलग नंबर होंगे, फिलहाल उसमें कॉमन नहीं मिलेगा। तो अगर मैं यहाँ ए इंटरसेक्शन बी निकालता हूँ तो ये फाइव आता है, सो दे आर डिसजॉइंट। तो ये कहना पड़ेगा ना भाई, क्यों डिसजॉइंट नहीं है, आपने कहा नहीं है, क्यों नहीं है, आंसर में दिया है, ऐसा थोड़ी होता है, आपको शो करना पड़ेगा, ठीक है। नाइन्थ में इन्होंने तो बिल्कुल रिकॉर्ड तोड़ दिया बिल्कुल, ठीक है। तो बहुत सारे पार्ट दे दिए इन्होंने, तो मैं कुछ लिखता हूँ, कुछ आपने आप करेंगे। एट्थ नोट कर लीजिएगा। कुछ बच्चों का आप कहना है कि आप ऐसे ही लिख देते हैं और कहते हैं नोट कर लीजिएगा और हटते नहीं है और रब कर देते हैं, तो मैं हट गया, ठीक। एट्थ क्वेश्चन के बाद नाइन्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। नाइन्थ क्वेश्चन में 4 सेट दिए हैं। नाइन्थ एक सेट ए दिया है, तीन दूनी छः, तीन तिरक नौ, तीन चौक बारह, तीस पाँच पंद्रह, तीस छः अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन का पहाड़ा है, क्या किया जाए। एक बी दिया है, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, चार पंचे बीस। सी दिया है, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौको आठ, दो पंचे दस, दो छाक बारह, दो सौ चौदह, दो आठ सोलह। और डी दिया है पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौको बीस। अब कह रहा है कि ए माइनस बी निकालो, ए माइनस सी निकालो, ए माइनस डी निकालो, है, अरे दादा बहुत दिया है। बी माइनस ए निकालो, B minus C minus A निकालो, डी माइनस ए निकालो, अच्छा बी माइनस सी निकालो, बी माइनस डी निकालो, सी माइनस बी निकालो, डी माइनस बी निकालो, सी माइनस डी निकालो, डी माइनस सी निकालो। ये तो बिल्कुल पजामा फाड़ दिए। निकाल लेंगे भैया। ए माइनस बी क्या बताया गया? ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, नहीं है, नहीं है, नहीं है, है तो क्या आएगा? तीन आएगा, छः आएगा, नौ आएगा। जो चार से कट जाए उन्हें छोड़ दीजिए, बारह को छोड़ करके पंद्रह, अठारह, इक्कीस। तो इस, इस प्रकार से और सब आप निकालेंगे, हम कोई भी नहीं निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से एक्सरसाइज फिनिश हो गई। अभी है, अभी है कुछ एक दो क्वेश्चन और हैं। तो ये बहुत सारे पार्ट हैं, इनको अपने आप कर लीजिएगा, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपसे। टेंथ क्वेश्चन कह रहा है भैया फिर एक्स वाई दिया है और x minus y, y minus x, x intersection y जो पहले पढ़ चुके हैं। तो जैसे एक सेट एक्स दिया है ए बी सी डी, एक वाई दिया है एफ बी डी जी, जानबूझ करके इन्होंने ऑर्डर चेंज कर दिया। अब कह रहे हैं एक्स माइनस वाई निकालो, क्या होता है? एक्स के वो एलिमेंट जो वाई में ना हो, ए नहीं है, बी है, सी नहीं है। फिर कहते हैं वाई माइनस एक्स निकालो, वाई के वो एलिमेंट जो एक्स में ना हो, एफ नहीं है, डी बी है, डी है और जी नहीं है। और फिर कह रहे हैं कि एक्स इंटरसेक्शन वाई निकालो, इन दोनों में कॉमन है, बी है और डी है, हो गया। तो इस प्रकार से टेंथ क्वेश्चन है। एलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, समझ में आ गया होगा, इसमें कोई टफ नहीं है। एलेवेंथ क्वेश्चन कहता है कि भाई ऐसा है कि R is a set of real number. पहले इसका मतलब समझिएगा। रियल नंबर का मतलब होता है कि वो नेचुरल नंबर हो, इंटीजर हो, पॉजिटिव इंटीजर हो, निगेटिव हो, रेशनल हो, इरेशनल हो, यानी चाहे आपका वन बाई टू हो, चाहे वन हो, चाहे रूट टू हो, चाहे माइनस वन हो, चाहे, अ, रूट फाइव हो, चाहे थ्री हो, कुछ भी हो, सब कुछ रियल है, ठीक है। अच्छा, और कह रहे हैं Q is the set of rational number. Q कह रहे हैं set of rational number, rational number. Rational number का मतलब जिनको पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहां पी क्यू इंटीजर है और क्यू जीरो नहीं है। मतलब इसमें वो नंबर जो रूट के अंदर है, जिनका रूट नहीं निकाल सकते, उनको छोड़ के, मतलब जैसे रूट के अंदर फोर दे दें तो भैया फोर का रूट निकाल सकते हैं आप, तो ये रेशनल हुआ। लेकिन रूट टू दे दें तो रूट टू का कंप्लीट रूट नहीं निकाल सकते।
वो बहुत सारी डिजिट तक जाएगा, लेकिन एट लास्ट आपको सब कुछ जीरो नहीं मिलेगा, निकलता चला जाएगा। तो ये इरेशनल हो गया। तो आपसे कह रहे बताइए अगर रियल नंबर में रेशनल माइनस कर दें, अरे भाई रेशनल माइनस करोगे तो ये वाले नंबर बच जाएंगे, यानी कि ये क्या हो जाएंगे, इरेशनल नंबर। भाई रेशनल और इरेशनल, रेशनल और इरेशनल, इसे परिमेय कहते हैं, इसे वास्तविक कहते हैं। रियल का मतलब वास्तविक और इरेशनल मतलब अपरिमेय। तो परिमेय और अपरिमेय मिलकर के, रेशनल इरेशनल मिलकर के रियल नंबर बनाते हैं, तो उसमें अगर रियल में से रेशनल माइनस कर दोगे तो इरेशनल बच जाएंगे। ठीक है, <coughs> क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स है और आपसे कह रहा है कि आपने आंसर का जस्टिफाई करो। मतलब एक होता है कि आंसर लिख दिया ट्रू है, क्यों है, है क्यों है, देख लो बुक में लिखा हुआ है। एक होता है कि लॉजिक देना पड़ेगा क्यों है। देखो ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में ट्रू फॉल्स है। पहला पार्ट क्या कह रहा है, एक सेट एक्स है, नाम दे दिया हमने, ए दे दो अच्छा रहेगा, दो तीन चार पाँच, और एक सेट बी है तीन छः, तो कह रहे हैं disjoint set है। डिसजॉइंट का मतलब ये हम बता चुके हैं कि दोनों का इंटरसेक्शन निकालिए और फाई अगर आता है, कोई चीज कॉमन नहीं है, साफ साफ दिख रहा थ्री कॉमन है, ए इंटरसेक्शन बी अगर निकालेंगे और कुछ कॉमन है, फाई नहीं है, तो आप कहेंगे ये डिसजॉइंट नहीं है, यानी जो कहा है ये फॉल्स है, गलत बात कही है, गलत बात बोलते हो। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, सेट ए दिया है ए ई आई ओ यू, ये बहुत अपनी फैमिली के साथ आता है, और बी दिया है ए बी सी डी, कह रहा है डिसजॉइंट है। कहाँ पगला पगल बना रहे हैं, ए कहाँ है, कॉमन दिया हुआ, कहाँ से डिसजॉइंट हुआ? तो ए इंटरसेक्शन बी निकालो, ए आता है, कॉमन दिया हुआ है, तो ये फाइव के इक्वल नहीं है, तो ये डिसजॉइंट नहीं है। फिर कह रहा है कि दो छः, अगला थर्ड पार्ट क्या कह रहा है, एक सेट ए दिया है दो छः दस चौदह, ये सभी इवन नंबर है, और बी दिया है तीन सात पंद्रह ग्यारह, हाँ ये डिसजॉइंट है क्योंकि इंटरसेक्शन में कोई चीज़ कॉमन नहीं है, फाइव है, सो दे आर डिसजॉइंट, ये ट्रू है, ये फॉल्स है। अगला भी कहा गया है दो छः दस तीन सात ग्यारह, अगला भी डिसजॉइंट है भाई, एक ए दिया है दो छः दस और बी दिया है तीन सात ग्यारह, चूंकि दोनों में कोई चीज़ कॉमन नहीं है, दोनों का इंटरसेक्शन फाइव है, सो ये भी ट्रू है। इस प्रकार से एक साइज है, छोटी साइज है, कॉन्सेप्ट इसके जो नाम है डिसजॉइंट, हेंटेन, लालटेन, ये याद होना चाहिए। Okay, next in the next video, thank you.